सावन माह में सिवलिंग पर चढ़ाएं ये नौ तरह के अनाज भगवान सिवजी के प्री माह सावन की शुरुआत 22 जुलाई 2024 से होने वाली है इस माहभख्ध भगवान सिव को प्रसंद करने और उनका आशिरवात पाने के लिए पूजा पाथ और व्रत करते हैं वैसे तो सावन माह में अविसे का खास महत है लेकिन इस माह पूजा पाथ और अविसे के साथ भगवान को अराज चढ़ाने का भी विधान है इसे सिवा मुठी कहा जाता है मनो कामना पूर्थी के लिए सावन में भोले नाथ को सिवा मुठी यानि एक मुठी अनाथ चढ़ाई जाती है इसे भक्त के सारे कष्ट दूर होते हैं और भगवान सिप की क्रपा से घर में धन धान की कमी नहीं होती आईए चानते हैं सावन माह में सिवा मुठी में कौन से अनाथ चढ़ाने से प्रसंद होते हैं महादेव उससे पहले आप भी चाहते हैं कि भगवान सिप की क्रपा आप पर बनी रहे तो क्रपया इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट्स बॉक्स में हर हर महादेव लिखें भगवान भोले नाज से मेरी प्रात्ना है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करने वालों पर हमेशा अपनी क्रपा बनाए रखना सावन में भगवान सिप को एक मुठी अरहर की दाल अर्पित करनी चाहिए अरहर दाल से धन एशर और सुक समर्दी की प्राप्ती होती है सिबलिम पर पीली अरहर की दाल अर्पित करना सुभ होता है और इससे महादेव प्रसंद होते हैं बताया जाता है कि जो जातक हर रोज सिवलिंग पर अरहर की दाल या फिर अरहर की दाल के पत्ते अर्पित करता है, उनके जीवन में हमेशा धन वा एश्वर बना रहता है और परिवार में सुख सम्नद्धी बनी रहती है। नमबर दो, अच्छत, सिवजी के प्री मा सावन में एक मुठी चावल चड़ाना भी बेहसुभ होता है। इससे धन लाग होता है और धन सम्नदी परेशानिया भी समाप्त होती हैं। लेकिन इस बात का विसेज ध्यान रखें कि सिवजी के लिए आप जो अच्छत ले रहे हैं वह सावत हो। अच्छत का कोई भी दाना तूटा हुआ न हो। सावन माह में सिवजी को एक मुट्टी गेहु चड़ाने से व्यक्ति को सांसारिक सुखो की प्राप्ती होती है। इसके साथ ही विवाह में आ रही बाधाएं भी दूर होती हैं। संतान सुख की प्राप्ति के लिए आप सावन में सिवा मुर्टी गेहु जरू चढ़ाएं नमब चार उड़द कहा जाता है कि सावन के महीने में सिबलिंग पर उड़द चढ़ाने से ग्रह दोष तूर होते हैं और सनी पीड़ा सांथ होती है कभी कभी लाग कोशिसों के बाद भी सफलता नहीं मिलती और काम में बाधा आती है ऐसे में व्यक्ति को सावन के महीने में सिबलिंग पर मुर्ग डाल चढ़ाना चाहिए इससे बाधाएं तो दूर होंगी ही साथ ही मनोवांचित फल भी मिलता है सावन के महीने में सिबलिंग पर चणे की डाल चढ़ाना चाहिए जीवन में यदि आपका भाग साथ नहीं दे रहा आर्थिक परेशानिया हैं झाल चाहिए झाल चाहिए झाल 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 झाल